नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा, आप देख रहे हैं Bharat24। दोस्तों, एक स्पेशल गेस्ट मेरे साथ मुंबई से जुड़ी हैं। स्पेशल इसलिए हैं क्योंकि उनकी जो कहानी है वो भी स्पेशल है। एक ऐसी फैमिली एंटरटेनर जो बहुत दिनों के बाद जिसको देख के बहुत हंसी भी आ रही है। आपका बहुत बहुत स्वागत है Nidhi ma'am.
Thank you so much.
Nidhi ma'am, बहुत टाइम बाद एक ऐसी फिल्म आ रही है जिसको हम फैमिली एंटरटेनर भी कह सकते हैं और वो कहानी जो हम सबसे जुड़ी हुई है। ये कहानी थॉट प्रोसेस क्या था और ये घुड़चढ़ी क्या है?
Ji. So basically ये एक फिल्म है जो मेरे हस्बैंड ने लिखी है, बिनॉय गांधी।
जी। जी।
ये उनकी फर्स्ट फिल्म है एज अ डायरेक्टर, लिखी उन्होंने ही है।
जी। वाह।
uh, जब मैंने ये फिल्म पहली बार सुनी और मेरे पास वो नहीं आए थे, uh, मैं उनकी फर्स्ट चॉइस नहीं थी clearly as a producer, as a wife थी, बट एज अ प्रोड्यूसर मैं आई डोंट थिंक थी।
जी। जी।
बट uh, जब मैंने पहली बार ये कहानी सुनी और वो ऑलरेडी किसी और से बात कर रहे थे, किसी और प्रोडक्शन हाउस से, मुझे एक फीलिंग आई जो मुझे आती थी जब मैं मम्मी की फिल्में देखती थी, जैसे कि गोलमाल एंड खट्टा मीठा और वो जो पुरानी फिल्में थी जिसमें मॉम ने एक्टिंग की थी।
जी। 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 वाह। जी। जी।
एंड एक, अ, एक, एक सिंप्लिसिटी थी, एक, अ, बहुत, अ, फैमिली का हर किरदार जो उनका एक उन फिल्मों में था, जो, अ, बासु चैटर्जी की फिल्मों में था, और वो तो लेजेंड्स हैं ऑफ कोर्स, बट एक, एक, एक अपनापन लगता था जब वो फिल्में देखते थे हम।
जी। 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 जी।
तो ये स्क्रिप्ट सुन के मुझे वैसा ही लगा।
जी।
तो मुझे ऐसा लगा कि ऐसे ये, ये एक कहानी है जहाँ सिर्फ पापा को, अ, अ, प्राउड करने के चक्कर में मैं अपनी मदर की लेगेसी ना भूल जाऊं, तो शायद मुझे जुड़ना चाहिए इस फिल्म से, अ, ताकि हम, अ, इस फिल्म को, अ, एज अ फैमिली प्रोड्यूस कर सकें।
जी। बिल्कुल।
और, अम, यू नो ऑनेस्टली आज जो कंटेंट है, अ, ऑफ कोर्स इतनी आबादी है दुनिया में, नॉट ओनली इंडिया में, और इतने कंटेंट की जरूरत है क्योंकि आज इतने प्लेटफॉर्म्स हैं, थिएटर्स हैं, इतना कुछ हो रहा है, टेलीविजन अलग से है, बट एक, अम, कुछ कुछ फिल्में आती हैं, कुछ कुछ शोज आते हैं कभी कभी, विच एक जो Ekta Kapoor has done years ago, वह एक दादी से लेके एक पोते तक वो एक कमरे में बैठ के वो एक चीज साथ में देख सकते हैं।
जी। जी। जी, बिल्कुल। जी, बिल्कुल।
Uh, this is that film, ये, ये वो फिल्म है। So I am very proud able to, you know, bring this to audiences.
अच्छा निधि जी। हम इसको एक तरीके से कहते हैं क्लीन एंटरटेनर फिल्म, जिसको हम पूरा परिवार बच्चों के साथ, बुजुर्गों के साथ बैठ के एक साथ देख सकता है और हंस सकता है और वो फील कर सकता है जो हमारे आसपास हमने देखा है।
Absolutely. बिल्कुल, बिल्कुल।
अच्छा मैम, अ, कंटेंट की हम बात कर रहे हैं बिकॉज कंटेंट बहुत स्ट्रांग हमें आज के दौर में चाहिए और रूट्स भी नहीं हमें भूलनी चाहिए, लेकिन आपको लगता है कि ये इसमें दोनों चीज़ें हैं, कंटेंट भी बहुत स्ट्रांग है और रूटेड भी है?
इस फिल्म में हाँ जी बिल्कुल, बिकॉज, uh, आप जब देखेंगे फिल्म, uh, लोग देखेंगे तो वो समझेंगे कि या अगर आप अरुणा ईरानी जी का कैरेक्टर ले लें जो दादी है, जो अपने पोते की घुड़चढ़ी की वेट कर रही है, उसमें आपको वो फीलिंग और वो, अ, अ, यू नो उनके जो थॉट्स हैं, जो एक सर्टेन जनरेशन थी, जो, अ, जो हमारे ग्रैंड पेरेंट्स हैं, उनके ख्यालात आज तक सेम हैं।
जी। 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 जी।
हम कहीं भी रहे इंडिया में, कुछ भी हो, हमारे सब दादा दादी का एक, मतलब हम साथ में बैठ जाएं तो हम बोलेंगे अरे हाँ हमारी भी दादी यही कहती है, अरे मेरी भी नानी यही कहती है, यू नो, तो एक <coughs> वो फीलिंग है जो अरुणा जी के कैरेक्टर में है।
बिल्कुल। जी। जी। जी।
At the same time, uh, you know, when you see Sanju sir and Raveena's character, uh, you know, uh, Raveena being a woman that is, uh, uh, you know, uh, self-made, and she's, uh, you know, in, in a, in a place like Delhi where she's got her own salon and she's working, uh, in the film, that's her character.
ji. ji.
And, uh, उसमें आपको लगेगा कि हाँ ये भी ऐसे लोग हैं आज, you know, जो women who are so into themselves, um, and still उनकी अपनी बेटे के लिए, बेटी के लिए जो फीलिंग्स हैं, डर है, सपने हैं, so it's very, all the characters are very rooted to our Indian culture. And I'm so proud of Benoy and the way he has brought it together and brought it out.
ji.
And, um, for me, I think the one thing that, uh, is also very, um, uh, you know, I think, you know, somebody, किसी ने मुझे पूछा कि आप दो, आप अपने फादर की फिल्में प्रोड्यूस करती हैं जो, यू नो, इंडियन आर्मी पे या आर्म्ड फोर्सेस पे बेस्ड है, और अब आपने घुड़चढ़ी की है जो एक कॉमेडी या एक, यू नो, फैमिली ड्रामा है।
जी। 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 जी।
But I think the one thing in common between these two, um, is India and its emotions.
Correct.
अगर वो फैमिली इमोशंस हो या as a nation patriotic emotions हो, इंडियन इमोशंस इंडियन होते हैं।
ji.
तो एक बार उनसे अगर आप, आपको वो फीलिंग आ जाए वो फिल्म देख के, तो I think the film can be a success.
बिल्कुल निधि मैम, अ, घुड़चढ़ी हो या आप अभी border 2 भी लिखा आपने या लिख रही हैं, आप, आपको लगता है कि, अ, क्योंकि ज़मीनी जुड़ा मुद्दा है, ये भी हमसे जुड़ा हुआ है जैसे आपने बोला, और border 2 भी वो इमोशंस है जो हम सब फील करते हैं अपने लोगों के लिए, उन सभी, उन सभी के लिए जो बॉर्डर पे हमारी, हमारी रक्षा में तैनात रहते हैं।
जी जी
लेकिन आपको लगता है कि अभी कंटेंट जो निकल के आ रहा है बहुत सारी अदर फिल्मों का, वो रिलेट नहीं कर पा रहा है, और जो रिलेट कर पा रहा है उसके लिए ऑडियंस भाग के जा रही है थिएटर्स में देखने के लिए फिल्में?
जी। सो यू नो आई, um, मेरा मानना ये है कि मैं, देखिए, हर फिल्म मेकर, uh, पापा कहते हैं कि हर फिल्म मेकर वही बनाता है जो उसके एक्सपीरियंसेस हुए हैं लाइफ में।
जी, जी, जी,
Um, कोई किसी, ऑफ कोर्स हर फिल्म मेकर को या हर स्टोरी टेलर को लगता है कि मेरी फिल्म का अच्छे से काम करे, सक्सेसफुल हो, बट एक सर्टेन माइंडसेट है इंडिया का, और वो आप, आप उसे न-, अनदेखा नहीं कर सकते बियॉन्ड अ पॉइंट हमारे इमोशंस हमारे वैल्यूज़ एक तरीके से हैं।
जी, जी, जी। जी।
At least these are the teachings मैंने पापा से जो सीखी हैं।
ji. जी।
पापा हमेशा एज अ प्रोड्यूसर जब जब ये स्टूडियो सिस्टम नहीं था और जब डिस्ट्रीब्यूटर्स और एग्जिबिटर्स होते थे और पापा तब जब फ़िल्में बनाते थे, मुझे अभी भी याद है जब मैं बड़ी हो रही थी और मैं अगर पापा को ऑफ़िस में मिलने जाती थी तो पापा यही पूछते, आज तक I don't think पापा ने ये पूछा होगा which is not great as a producer लेकिन पापा ने ये नहीं पूछा कि मेरी ओवरसीज कितनी कमा रही है।
जी। जी। करेक्ट।
पापा का ये था कि भोपाल में कितना हुआ, इंदौर में कितना हुआ, सीपीसीआई में कितना हुआ, दिल्ली के क्या नंबर आए हैं, बिकॉज़ उनको ये था कि मेरा जो हार्टलैंड है इंडिया का, उनको मेरी फ़िल्म अच्छी लग रही है या नहीं।
वाह! जी। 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 वाह!
हमारी आबादी इतनी है कि हमको आ, किसी और के लिए फ़िल्म बनाने की ज़रूरत ही नहीं है। हम अगर हमारे इंडियन ऑडियंसेस को एक दो घंटे का विंडो दे पाए जिसमें हम या तो उनको हंसा दें, रुला दें, या हमको उनको पेट्रियाटिक फीलिंग दे दें, या उनको और make them fall in love, वो हमारे लिए as as makers is a successful idea anyways.
जी। जी। Nidhi ma'am यही जानना चाह रहा था, आपके इस सवाल पे एक सवाल है कि आज फ्राइडे है फॉर एग्जांपल और फिल्म रिलीज हो जाती है, अगले दिन एक फ्लायर आता है हमारे मोबाइल्स पे, सब व्हाट्सएप ग्रुप पे, इतनी कमाई कर ली, फिर सेकंड डे गुजरता है तो फिर एक फ्लायर आता है, इतनी कमाई हो गई।
जी
आपको लगता है कि अ, लोग कमर्शियली और उसको अ, कितना बजट था, कितनी कमाई, इस पे ज़्यादा फोकस है और इसलिए हम फोकस कंटेंट पे आज नहीं कर पा रहे हैं?
जी। आई फील कि अगर आप ये सवाल मेरे से दो साल पहले पूछते तो मेरा जवाब अलग होता,
जी। जी।
लेकिन आज अगर आप ये मुझे पूछ रहे हो, जब एक लापता लेडीज़ जैसी फ़िल्म रिलीज़ हुई है, श्रीकांत रिलीज़ हुई है, इतनी फ़िल्में हैं जो कंटेंट बेस्ड हैं and they are still doing well, so that tells us कि हमारे ऑडियंसेस रेडी हैं एक अच्छी कहानी के लिए।
वाह! जी। जी। ट्वेल्थ फेल। ji. जी।
वो किसी भी बजट में बनाया जाए, वो किसी भी एक्टरों के साथ बनाया जाए, उनको अगर आप कहानी अच्छी दे दो तो फिर उनको और कुछ नहीं चाहिए।
बिल्कुल। जी। Content is become king now. अब उनको पोस्टर बॉयज की जरूरत नहीं है। जब
Content was always king, we just didn't see it.
अब पोस्टर बॉयज कम हो गए हैं और, और बता दिया गया है कि जब कहानी अच्छी हो तो पोस्ट, पोस्टर बॉयज की जरूरत नहीं पड़ती, ऑडियंस अपना प्यार बेशुमार देती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
आपको लगता है मैम कि पोस्टर बॉयज अब हट चुके हैं, अब कंटेंट फिर एक बार अपनी ताकत दिखा रहा है, अब बड़े-बड़े पोस्टर बॉयज की जरूरत नहीं है क्योंकि जब कहानी इतनी बड़
पोस्टर बॉयज़ की तो ज़रूरत है, लेकिन पोस्टर बॉयज़ को कंटेंट की ज़रूरत है।
<laughs> जी। अच्छा, जब आप कहानी border 2 की लिख रहे थे, बिकॉज़ मैंने सुना है आप भी कहानी लिख रहे हैं, जब आप ऐसी कहानी लिखते हैं जो बॉर्डर की है, जवानों की है, अ, क्या उस समय फ-, अ, फील करते हैं आप, क्या जहन में होता है, गूज बम्प्स कितने आते होंगे, फुल ऑफ, अ, इंजेक्शंस एनर्जी क्या लग जाते होंगे, इमोशंस भी ब्रेक होते होंगे, बहुत अलग-अलग तरीके के, अ, आप फील करते होंगे इमोशंस को।
जी।
क्या था जब आप लिख रहे थे border 2 मैम?
You know honestly मैं आपको एक बात बताऊं, मैंने जैसे मैंने कहा कि हर फिल्म मेकर या हर स्टोरी टेलर अपने जो एक्सपीरियंसेस हैं वो उसी चीज को पर्दे पे या पेपर पे लेके आते हैं।
जी। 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 जी।
मेरे लिए as a maker today, as a story teller, my experience जो रहा है मेरा, that that is my father. When I was a child, I remember हम जब uh, छुट्टियों में कभी क्रिसमस न्यू ईयर के लिए लंदन जाते थे, तो <coughs> मेरी बहन और मैं हम 12 बजे फायरवर्क्स देखते थे।
ji. जी।
You know जो लंदन में सब दुनिया में जो फायरवर्क्स होते हैं 12 बजे रात को, तो आप न्यू ईयर ब्रिंग इन कर रहे होते थे एंड देख रहे हैं फायरवर्क्स, एक्साइटेड, एक दूसरे को विश कर रहे हैं।
जी, बिल्कुल। जी।
एक बार मम्मी को विश कर लिया, पापा को विश कर लिया, सब हो गया।
जी।
फिर सडनली पापा अपने फोन पे होते थे, फिर वो फोन घुमा के हमें दिखाते थे और उन्होंने ये गूगल किया होता था कि सियाचिन ग्लेशियर में उस वक्त का वेदर कंडीशन क्या था।
ओह!
फिर वो हमें कहते थे, बेटा डोंट फॉरगेट कि right now in minus thirty two degrees there are some soldiers that are sitting there और वो मेक श्योर कर रहे हैं कि आप इस वक्त अपनी फैमिली के साथ ये न्यू ईयर्स खुशी खुशी मना सको और वो अपने परिवारों से दूर बैठे।
वाह!
तो बहुत कम उम्र से मुझे मेरी जहन में ये डाला गया कि हमारे आर्म्ड फोर्सेस हमारी आ, हमारे देश के लिए और हमें सुरक्षित रखने के लिए क्या करते हैं।
जी।
तो बचपन से ही वो एक इमोशन बहुत ज्यादा गहरा है।
जी।
आ, मैंने जब मैं छोटी थी, मैं एलओसी के सेट्स पे जाती थी।
बिल्कुल।
एलओसी वक्त, एलओसी के शुरू होने से पहले आ, पापा जब सारे कारगिल हीरोज के फैमिलीज को मिले थे, उनसे बातें हुई थी।
जी।
मैंने उनकी फैमिलीज को रोते हुए देखा है, पापा को उनके साथ रोते हुए देखा है।
जी।
Of course my father comes from a background of the armed forces because पापा हमारे uh, मेरे जो चाचा थे, जो पापा के छोटे भाई थे, वो एयरफोर्स में थे और वो ट्वेंटी नाइन इयर्स की उम्र पे उनका मिग ट्वेंटी वन क्रैश हो गया था।
ji. जी। जी। जी, जी, जी। जी। जी।
But of course he was part of the seventy one war as well.
जी।
तो uh, पापा उन उन इमोशन से, दादाजी उन इमोशन से गुजर चुके थे खुद, इसलिए उन्होंने शायद बॉर्डर, एलओसी जैसी फिल्में लिखी हैं। और I am a child of dad, तो मुझे ये सब चीजें मैंने देखी हैं फर्स्ट हैंड। मैंने uh, पापा को देखा है, मैंने इतने आर्म्ड फोर्सेस के जनरल्स, कर्नल्स के साथ इतना वक्त बिताया है कि आई थिंक कि जब मैंने घुड़चढ़ी जब खत्म हुई एक्चुअली, तब मैंने you know सोचने लगी कि अब JP films as a company अगला क्या बनाएगा, which is my responsibility as a child towards my father's company.
जी। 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 जी।
So जब मैं सोचने लगी तो हमारे एक्चुअली ती, करीबन तीन चार साल पहले हमारे जो लेट जनरल बिपिन रावत थे जो हमारे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे, हु वी लॉस्ट अनफॉर्चुनेटली, उन्होंने um, um, मतलब उनके डेथ से पहले uh, मेरे और पापा के साथ एक मीटिंग की थी उन्होंने।
जी। जी, जी, जी। जी।
मैं ऑफकोर्स उनको पलटन के टाइम मिली थी और तब से हमारा रिश्ता था, लेकिन वो हमें मिले थे और उन्होंने कुछ कहानियाँ दी थी, काफी कहानियाँ दी थी जो उन्होंने हमारे जिम्मे किए थे, जो हमें बनानी थी एज फिल्म्स।
वाह! जी। जी।
सो जब घुड़चढ़ी खत्म हुई और बिनॉय का पूरा सेटअप हो गया था, तब मैंने ये सोचा कि अब क्या करें।
जी।
उस वक्त जब मैं उन कहानियों के साथ बैठी तो मुझे एक कुछ कहानियाँ उनमें से मिली जो 71 की ही लड़ाई के थे, and that is where the idea of Border 2 came up. मैंने सोचा नहीं था कि मैं खुद लिख लूँगी, लेकिन जब मैं वो कहानियाँ पढ़ने लगी मुझे ऐसा लगा कि मुझे कुछ आइडियाज सडनली आने लगे। तो um, एक ऐसा दिन था, I still remember twenty second of February, जब uh, मैं बैठी और मैंने कहा कि okay let let me try and do this.
जी।
तो मैंने uh, एक दिन बैठी थी सुबह से शाम तक और फर्स्ट टू लास्ट सीन आ गया था, by the grace and blessings of my grandfather from heaven of course.
ji. अच्छा निधि मैम, अ, सनी सर, आयुष्मान फाइनल हो चुकी है और स्टार कास्ट फाइनल हुई है अभी?
अभी बस हो ही रही है, एज सुन एज हो जाएगी तो मैं आपको बता दूँगी।
अच्छा, क्योंकि आप स्टोरी टेलिंग इतनी बेहतरीन करते हैं, लिखते बहुत अच्छा है, डायरेक्ट बहुत अच्छा करते हैं, we have all seen. Athiya Shetty के लिए भी जो आपकी बहुत करीबी है, उनके लिए भी कोई कहानी है?
सॉरी, थोड़ा थोड़ा आप जोर से बोलेंगे?
अ, क्योंकि आप बहुत अच्छी स्टोरी टेलिंग करते हैं, लिखते बहुत अच्छा है, डायरेक्ट बहुत अच्छा कर रहे हैं। आपकी सबसे करीबी एक दोस्त है अथिया शेट्टी, उनके लिए भी कोई कहानी <laughs> उनके लिए भी कोई कहानी लेके आ रहे हैं?
जी, दोस्त नहीं है, बहन है। बिल्कुल बिल्कुल, 100%।
जी। अच्छा ma'am, because you have always been encouraging others also, क्या uh, अगर आप कहानी नहीं लिख रहे होते, क्या आप स्क्रीन पे 70 एम एम पे सामने एक्ट कर रहे होते?
I don't think so. I think मेरा uh, मुझे ये बोलना नहीं चाहिए on record and hopefully my mother will not watch this interview, लेकिन I think my मेरे पापा का मेरे पे इन्फ्लुएंस मेरी माँ से थोड़ा ज्यादा रहा है।
<laughs> अच्छा मैम, अ, क्योंकि अ, मैम ने बहुत अच्छा काम किया, आपकी मदर ने, उनकी बेहतरीन फिल्में हैं, कोई एक ऐसी फिल्म अ, जिसको आप दोबारा बनाना चाहेंगे किसी नई स्टार कास्ट के साथ?
जी। आई डोंट थिंक कि उनकी फिल्में ऐसी हैं कि आई डोंट थिंक उनको रीमेक करनी चाहिए।
जी।
I don't believe in remakes much.
ji. ji.
But saying that, I think the one film that I would really want to, uh, I've always thought of kind of remaking, uh, was a film called Hamari Bahu Alka.
वाह! <laughs> जी, I've heard about.
तो वो एक फिल्म है जो आज भी आई थिंक uh, बहुत इंडियन uh, सेंटिमेंट से जुड़ी हुई है, सो मे बी समडे।
जी। जी। अच्छा अ, निधि मैम, आप क्या कैसे देखते हैं, बिकॉज अ, कोविड के बाद चे- मुझे लगता है कि ऑडियंस वही है, कै- लोग कह रहे हैं कि ऑडियंस बदल गई है, मुझे लगता है ऑडियंस वही है लेकिन चैलेंजेस बढ़ गए हैं।
जी।
किस चैलेंज को सबसे बड़ा मानते हैं आप, आप कोविड के बाद ऑडियंस के लिए?
You know honestly I think more than anything else क्या हुआ है कि वो जो दो साल हमने as a as a race as humanity हमने दो साल हम सब सब लोगों की जीवन में से वो मिस कर दिया है।
ji. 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 जी। जी।
We've lost out on two years of all of all, all of our lives. And to now catch up with that, you know, क्योंकि some people had children, उनके मे बी मे बी उनके किड्स स्कूल शुरू करने वाले थे, वो नहीं कर पाए।
जी। जी।
uh, कोई लोगों के जॉब शुरू होने वाले थे, वो नहीं कर पाए।
जी।
तो अब इस रैट रेस में कि हम वो दो साल मेकअप करने की you know space में है, uh, उसके बीच में I think time निकाल के एनी सॉर्ट ऑफ एंटरटेनमेंट को प्रायोरिटी देना, that is the challenge to now bring to the audience कि अच्छा ये आपके टाइम के uh, uh, हकदार है ये फिल्म या ये शो, तो आप टाइम निकाल के हमें दीजिए, you know.
जी। जी।
So I feel that is become the challenge more than anything else, but I am sure it will it, it will find its space. Uh, इतना कंटेंट पर भर मतलब भरपेट बन रहा है और इतना कंज्यूमर बेस है जो वो वो कंटेंट देख भी रहा है, you know.
जी।
So I think it will find its space.
So आपको लगता है OTT has become a challenge for cinema as well?
Not at all. I think I think uh, any medium in any way that is telling stories which will uh, connect people to watch more entertainment is just great for the entertainment industry on the whole.
Ji. Ji.
वो शायद OTT हो या फिल्में हो, entertainment industry on the whole अगर पनपती है तो वो सबको ही फायदा होता है।
मैम हम सबने भी हाल ही में विजुअल्स देखे, आप सभी को भांगड़ा करते हुए देखा, सुखबीर के सुरों पे मंत्रमुग्ध होते देखा।
जी
मुझे लग रहा है कि ये वो कनेक्ट जो है वो जब आप लोगों के बीच जो दिख रहा है वो ही अब ऑडियंस और आपके बीच दिखने वाला है। उस कनेक्ट को कैसे देख रहे हैं, उस कहानी के कनेक्ट को कैसे देख रहे हैं, उस इमोशंस को कैसे देख रहे हैं, और जिस बेहतरीन आपने जो गाना अभी हाल ही में लॉन्च किया है वो भी मुझे लगता है कि everybody is doing bhangra on that.
जी I hope so. I really hope so. It's Sukhbir ji's song.
Ji. Ji.
He's the king of Bhangra, um, not the prince of Bhangra, as Binoy said the other day.
Ji. Ji. Ji.
And uh, so, so honored to have his song in the movie. उनकी करियर uh, का ये पहला गाना था और अब ये गाना बिनॉय की करियर की पहली फिल्म में है।
जी। <laughs> जी।
So it's a very special moment. और uh, उन्होंने हमारे वेडिंग पे भी परफॉर्म किया था, तो उन्हें उनके साथ रिश्ता थोड़ा अलग है।
जी। जी।
But I just hope people like the song and I am sure हर शादी पे इस साल तो ये गाना बजना ही है।
मैम एक आखिरी सवाल, अ, क्या जेपी सर इस फिल्म को देख चुके हैं?
जेपी सर इस फिल्म को देख चुके हैं।
What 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 is the first reaction, because not as a father बस एज अ ऑडियंस, जब वो बैठ के देख रहे थे तो उनका फीडबैक मैं जानना चाहता हूँ, क्योंकि उनका फीडबैक बहुत इम्पोर्टेंट है और जब भी वो बोलते हैं दिल से बोलते हैं चीज़ों को।
<laughs> उनका फीडबैक कुछ नहीं था। He was, he was, he was teary eyed, उनकी आँखों में आँसू था।
जी।
फिर उन्होंने कुछ नहीं बोला 10-15 मिनट, फिर उन्होंने बिनॉय की तरफ देख के बोला well done son.
जी। वाह। Ma'am, what all you have to say to the audience, because भांगड़ा आप करवाने वाले हैं, आप एंटरटेन करने वाले हैं, सीटों की पेटी बाँध ली गई है और what what all you have to say to the audience now?
So yeah I would just like to tell them that this is ये वो फ़िल्म है जो आप बैठ के एक वीक डे पे एक इवेंट बना लेना, एक अच्छी इवनिंग बना लेना, सारे फैमिली को साथ बैठाना, पॉपकॉर्न लेना और दुनिया के सारे गम भूल के दो घंटे सिर्फ़ लाइफ को एंजॉय करना, हंसना और रोना साथ।
जी। जी, वाह! जी। चलिए निधि मैम, हम भी सबसे ये रिक्वेस्ट करते हैं, अगर आप जिम में हैं तो जिम फ्रेंड्स को, अगर आप घर में हैं तो पूरी फैमिली को, और अगर आप किटी पार्टी के तो सारी किटी पार्टी फ्रेंड्स को लेके इस फिल्म को जाइए, देखिए, क्योंकि इसके <laughs> क्योंकि इसके अंदर वो सभी इमोशंस हैं, आप हंसेंगे भी, आप इमोशंस भी आपके आएँगे जो हम थिएटर्स में अक्सर देखते हैं।
9 August on Jio Cinema.
तो you will feel all flavours of this entertainment in this film. आप जाइए, देखिए, एंजॉय कीजिए और अपना फीडबैक भी निधि मैम के ट्विटर पे और इंस्टाग्राम पे दीजिए, ताकि वो जो प्यार आपसे आ रहा है वो उन तक पहुँच सके। Thank you ma'am talking to us.
Thank you so much. Lovely speaking to you.